सब्सक्राइब कीजिए B news चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी दबाएं।
Patanjali के मेगा फूड पार्क में जमीन हस्तांतरण के मामले में प्रदेश सरकार बुधवार को पूरा दिन जूझती रही। कितनी जमीन हस्तांतरित होनी है, इसको लेकर दिन भर असमंजस बना रहा। मंगलवार रात सरकार ने बताया था कि 50 एकड़ जमीन का मामला है। बुधवार सुबह जानकारी दी गई कि इक्यानवे एकड़ भूमि दी जानी है। अंततः शाम को छियासी एकड़ भूमि पर एक राय बनी। इसके बाद मीडिया वालों को फाइनल जानकारी दी गई। मंगलवार रात आचार्य बालकृष्ण के ट्वीट के बाद सरकार पिछले पांव पर नजर आई। अधिकारियों में हलचल रही। अंततः डैमेज कंट्रोल के लिए सीधे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कमान संभाली और उन्होंने पहले आचार्य बालकृष्ण व बाबा रामदेव से बात कर उन्हें हर संभव मदद का भरोसा दिया। फिर उनके निर्देश पर अधिकारी रात से ही फाइलों से जूझने लगे। बुधवार को दिन भर सरकार इसी मशक्कत में लगी रही। सुबह मुख्य सचिव ने औद्योगिक विकास विभाग के अफसरों को बुलाकर इसका प्रस्ताव कैबिनेट के समक्ष रखने के निर्देश दिए। साथ ही Patanjali के 23 मार्च 2018 के उस पत्र को खोजा गया जिसमें उन्होंने जमीन अपनी दूसरी कंपनी को हस्तांतरित करने का अनुरोध किया था। औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना ने भी अफसरों को बुलाकर इस मामले को जल्द हल करने के निर्देश दिए। उन्होंने सारी औपचारिकताएं पूरी कर कैबिनेट के समक्ष प्रस्ताव रखने को कहा। वहीं औद्योगिक विकास आयुक्त डॉक्टर अनूप चंद्र पांडे भी अपने विभाग व यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण येडा के अफसरों के साथ बैठक करते रहे। शाम तक अधिकारी पूरी कार्य योजना निर्धारित कर चुके थे। मुख्यमंत्री ने भी इस पर सहमति जता दी कि छियासी एकड़ भूमि Patanjali को दी जाए। कुल मिलाकर जो काम पिछले ढाई महीने से अटके थे वे आचार्य बालकृष्ण के ट्वीट करने के 16 घंटे के भीतर फाइनल हो गए। इसे अगली कैबिनेट बैठक में रखने का निर्णय ले लिया गया है।